Hey everyone, welcome to CLAT Point and let's start today's the Hindu news discussion. तो आज हमारी पहली क्लास है हमारे नए स्टूडियो से। तो सबसे पहले श्री गणेश हम लोगों के लिए एंड आप लोगों के लिए भी कि हमारे जितने भी स्टूडेंट्स हैं आप सभी का CLAT में अच्छे सिलेक्शन हो जाए और ऑफ कोर्स ये जो हमारा नया स्टूडियो है हम लोगों के लिए प्रॉस्परस रहे। तो क्लास शुरू करते हैं, probably from next week onwards ना लाइव कर लेंगे। अभी देखो ये थोड़ा नया सेटअप है तो थोड़ा पहले एक बार हैबिचुअल हो जाएं, फिर उसके बाद एक टाइम फिक्स करेंगे नाइन ए एम का या ten P M, ten A M का, and we will go for live sessions for the Hindu. तो अब शुरू करते हैं हमारे आज के the Hindu news discussion को। सबसे पहले देखिए आज का क्विज का क्वेश्चन है वो आप लोग ले लीजिए। Which body has ordered to provide dry ration to all sex workers in the country without insisting on ration card? तो आपका इस पे जवाब क्या होगा, और जवाब जो भी हो मुझे केस का नाम भी बताइएगा आप लोग, ठीक है। मैं एक बार देखिए सेटिंग थोड़ी सी देख लूँ, अब आप लोगों को बेटर दिख रहा होगा I think, है ना, ठीक है। तो मुझे इसमें केस का नाम भी बताइएगा कि किस केस के अंदर जो है ना कोर्ट ने यहाँ पे ये बात कही थी, ठीक है। पेन कैसे लेते हैं, I think ऐसे ही लेते हैं। तो आ, केस का नाम भी मुझे आप लोग बताइएगा, साथ साथ जो है आप लोगों को यहाँ पे ये भी बताना है कि भाई किसने इसमें से ये चीज़ करी थी। पेन अभी भी ऑन अपना हो नहीं पाया है, एज you know, बिल्कुल नया नया ही कर रहे हैं तो अभी कुछ आइडिया भी नहीं लग रहा है कैसे होगा यार ये। ऑल दो मैंने इसको यूज़ किया हुआ है पहले भी, but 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 guys pen कैसे ऑन करेंगे बता दो यार। Bear with me for today only ना। Okay, pointer option, pen, pen नहीं चल रहा है यार इस पे। What to do, what to do, what to do, what to do. चलो ठीक है, इसको मैं आज जो है टीम से डिस्कस करूंगा कि क्यों नहीं हो रहा है, क्या दिक्कत है। अभी हम बिना पेन के कर लेते हैं, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले जो है मैंने आपको बताया कि आ, हमारा क्विज का क्वेश्चन हो चुका है और साथ ही साथ मैंने आपको ये भी बता दिया है कि कैसे आपको जो है आ, हम इस सेशन को लाइव करेंगे फ्यूचर में, ठीक है। भाई मेरे से बिल्कुल ही नहीं चल रहा है ये गाइस। चलो ठीक है। तो देखिए सबसे पहले ना एक आर्टिकल आया था कल, क्योंकि कल हमने हिंदू डिस्कशन नहीं किया था, तो मेरा ये एक मोटिव था इसके पीछे कि कल जो हमारा कुछ छूट गया है ना उसको हम देख लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए एक आर्टिकल आया हुआ है age of consent. The age of consent जो है ना वो पॉक्सो से रिलेटेड आर्टिकल आया है और हमने ये ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ था कि पॉक्सो के अंदर हुआ क्या था। देखो एक अभी मसला क्या हुआ, मसला ये हुआ कि एक कर्नाटका की बेंच है, जजेस की बेंच बैठी थी कर्नाटका हाई कोर्ट की, उन्होंने यहाँ पे ये बोला, इस बेंच का नाम देखिए आपका था What was the name, हाँ, धारवाड़ बेंच जो है कर्नाटका हाई कोर्ट की, इन्होंने लॉ कमीशन ऑफ इंडिया से ये कहा कि यार आप जो है ना ये जो एज है इसको 18 की जगह पे 16 का कर दो। ऐसा इन्होंने क्यों कहा था? देखिए इसके पीछे काफ़ी सारे कारण थे, जिसमें से एक कारण सबसे इंपॉर्टेंट जो इन लोगों को लगा वो ये लगा कि आज की डेट में देखो बहुत सारे केसेस आप ऐसे देखते हो जिसमें बच्चे हैं या बच्चियां हैं, या फिर बच्चे बच्चे भी नहीं बोलेंगे, 16-17 साल के जो लोग होते हैं, लड़के लड़कियां होते हैं, वो लोग एक दूसरे के साथ रिलेशनशिप में आ जाते हैं, फिर शादी करने के लिए भाग जाते हैं। फिर उसके बाद क्या होता है कि उसमें से अपोजिट जेंडर, मतलब जिसके भी पेरेंट्स खुश नहीं हैं, तो फिर वो जो हैं वो किडनैपिंग या इस तरीके के चार्जेस लगा देते हैं। आपको देखो मैं थोड़ा सा इस पर और एक अभी एग्जाम्पल देना चाहूँगा। इसमें ना ये चीज़ आप समझिए कि सिर्फ ऐसा नहीं है कि अगर कोई लड़का जो है मान लो वो ट्वेंटी ईयर्स का है और कोई लड़की जो है वो सेवनटीन ईयर्स की है, तो लड़के को तो चलो ठीक है कि हाँ किडनैपिंग का चार्ज लग सकता है, वो पनिश पनिशेबल ऑफेंस है। लेकिन अगर कोई लड़की भी बीस साल की है और कोई लड़का सत्रह साल का है, तब भी ये पनिशेबल ऑफेंस होगा। यहाँ पे देखिए सबसे पहले a person who has sexual contact with someone under the age of 18 is said to have committed statutory rape irrespective of the consent. फिर इसके बाद है if two people under the age of 18 have sex, it is considered as rape even if it is consensual. यहाँ पे आपको बात समझ में आई, कौन आपकी मर्जी का, आपके आप उस पे लिए अग्री हो नहीं हो, अगर आप 18 से कम हो तो पॉक्सो के अंडर में भैया वो गलत है तो गलत है। अब देखिए मैं आपको अगर और अभी एक बात बोलूँ इस पर, तो आप ये समझो कि आज की डेट में ना देखो मोबाइल वोबाइल आ गया है, तो हम लोग हमारे यहाँ पे जो बच्चे हैं वो बहुत जल्दी बड़े हो जाते हैं। मैं सीधे शब्दों में बोलूँ तो फिर ये मान लो कि बच्चे जल्दी जवान हो जाते हैं, सातवीं आठवीं क्लास में ही आशिकी इश्क ये सब चीज़ें हो जाती हैं। तो अब प्रेजेंट डे के सिनारियो में अगर 16 एज कर दी जाए तो कोई गलत नहीं है। वही बात इस कोर्ट के बेंच ने कही थी, कर्नाटका हाई कोर्ट के, और ये न्यूज़ में आया था। इसी के साथ पॉक्सो एक्ट रिवाइज कर लेना, क्वेश्चन फंसेगा तो फिर दोनों का मिला के फंस सकता है, तो वो ध्यान रखना, ठीक है। इसके अलावा तो 2002 में पॉक्सो एक्ट लाया गया था। पॉक्सो की फुल फॉर्म तुरंत अपने दिमाग में सोच के देखो, ठीक है। Also justice J S Verma committee जब बनी थी आफ्टर निर्भया केस, तो उसमें भी ये बात कही गई थी कि पॉक्सो के अंदर जो 18 की एज है ना इसको 16 कर दो, तो ये भी ध्यान रखिएगा, ठीक है, कंफ्यूज नहीं होना है। इसके बाद देखिए रशिया यूक्रेन क्यों मैंने आज आर्टिकल लिया है, रशिया यूक्रेन इसलिए लिया है क्योंकि अभी देखो हमारे जो फॉरेन मिनिस्टर हैं जयशंकर साहब, ठीक है, वो जो हैं वो रशिया गए हैं और काफ़ी सारी बातें जो हैं निकल कर आ रही हैं। अभी उसमें से देखिए एक बात यह है कि रशिया के नेवल नेवल शिप्स के ऊपर यूक्रेन के ड्रोन ने अटैक किया था। रशिया ने इसके सबूत ना पांच कंट्रीज को दिए हैं, उसमें से एक इंडिया भी है। तो इंडिया ने भी साफ साफ कहा है कि भाई हम रशिया को फुली सपोर्ट करते हैं, रशिया जो है हमारे साथ तब भी सपोर्ट में था जब वेस्टर्न कंट्रीज हमारे सपोर्ट में नहीं थे। तो इस तरीके की बातें जो है ना वो एस जयशंकर साहब ने भी रशिया में जाके करी हैं। तो अभी कुछ और अगर इसमें पॉइंट निकल के आएगा तो हम देखेंगे, बट फिलहाल तो अभी ये है। आज एक टेक्स्ट वाले पेज पे भी रशिया यूक्रेन से रिलेटेड आर्टिकल आया है, वो भी अपन अभी डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। देखो एक चीज और है कि मल्टीपोलर वर्ल्ड ऑर्डर बनाने की बात कर रही है इंडिया एंड रशिया। अभी जयशंकर जी के मीट में ये टर्म बहुत कॉइन हो रहा है। तो what is this multipolar world order? देखो मल्टीपोलर वर्ल्ड ऑर्डर का बेसिकली मतलब ये होता है जब सारी जो शक्तियां हैं वो किसी एक कंट्री के आसपास ना केंद्रित हो जाए। मतलब ऐसा नहीं है कि सिर्फ यूएस सुप्रीम है, बाकी कंट्रीज कोई भी है ही नहीं। देखो जब क्या हुआ था पहले ना वर्ल्ड में यूएसएसआर एंड यूएसए दोनों की पावर्स होती थी, लेकिन विद टाइम क्या हुआ जब यूएसएसआर डिसइंटीग्रेट हुआ तो सिर्फ यूएस जो है ना वो किंग बन के रह गया। पर अब क्या है ना, जैसे चाइना उत्पन्न हो रहा है, यूएस हो रहा है, रशिया भी काइंड ऑफ है, तो मल्टीपोलर वर्ल्ड ऑर्डर का मतलब होता है कि किसी एक का दबदबा ना रहे, बहुत सारे लोग रहें। जैसे कि हम लोग लोकल टर्म में बोलते हैं मोनोपोली ना हो, लाइक कोचिंग इंडस्ट्री में मोनोपोली ना हो कि ज़्यादा कोचिंग्स रहेंगी तो बच्चों को ज़्यादा चीज़ें रीजनेबल प्राइजेस पे मिलेंगी, ठीक है। तो वो वाली बात है। आगे बढ़ते हैं। Tamil Nadu blast accused plant suicide attack says NIA. तो हमने कुछ दिन पहले एक आर्टिकल डिस्कस किया था, ये उसी से रिलेटेड आर्टिकल है। हमने क्या आर्टिकल डिस्कस किया था? हमने एक आर्टिकल डिस्कस किया था कि तमिलनाडु के अंदर जो है एक बंदा पकड़ा है, एक बंदा की जो है गाड़ी जो है वो सिलेंडर फटने की वजह से हो गई थी, मृत्यु हो गई थी उनकी, बट उनके पास एक्सप्लोजिव्स थे। तो चीज़ें निकल के आ रही हैं कि वो जो है टेम्पल्स और इन जगहों पे अटैक करने का प्लान कर रहे थे। तो वही चीज़ है, यहाँ पे कुछ एग्जाम के पर्सपेक्टिव से नहीं है। The Hindu में आज एडिटोरियल जो है बिल्कुल रबिश आए हैं, बिल्कुल बकवास आए हैं, हमारे एग्जाम के पर्सपेक्टिव से कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है, टाइम वेस्ट करने का बिल्कुल मतलब नहीं है। इसके बाद देखिए Russia president Putin won't go to upcoming G twenty summit in Bali, Indonesia head कर रहा है, फिर इंडिया करेगा, ट्रोइका, जी ट्वेंटी सेक्रेटरीट कहाँ है, जी ट्वेंटी के बारे में पूरा मैंने पढ़ाया हुआ है, रिवाइज कर लेना, गलत नहीं करना है। ऐसी चीजें आएंगी एग्जाम में जो पढ़ा दी गई हैं और वो गलत करके आओगे तब बहुत दिक्कत है, ठीक है। जो नहीं पढ़ाई है वो गलत करो कोई इशू नहीं है, लेकिन जो पढ़ा दिए ना वो गलत करोगे तो बहुत दिक्कत है, उससे ज्यादा कोई दिक्कत ही नहीं है। इसके बाद Taliban ban women from parks and fun fairs in Afghan capital. तो भैया अफगानिस्तान में जो है ना सिचुएशन अलग ही चल रही है। ईरान में तो लोग डिमांड कर रहे हैं, अफगानिस्तान में भी कुछ दिन में देखने को मिल सकता है, लेकिन वहां तो तालिबान है। हुआ क्या है, जो पार्क हैं वहां पे महिलाएं नहीं जा सकती हैं, मेलाओं में जो हमारे यहाँ पे मेला एक टर्म होता है, वैसे फन फेयर्स यहाँ पे टर्म है, वहां पे महिलाएं नहीं जा सकती हैं। तो अफगानिस्तान जो है एक अलग पथ पे चल रहा है।
शायद कल ही मैंने एक व्लॉग देखा था, एक बंदा जो है इंडो ट्रैकर का कुछ व्लॉगिंग करते हैं वो, तो वो अफगानिस्तान गया था, इंडिया का बंदा है, जयपुर का है। तो वहाँ तालिबान को दिखा रहे थे कि तालिबान जो है उनका स्वागत कर रहे हैं, तालिबान के लोग ये वो जैसा भी है। लेकिन देखो एक बात बिल्कुल स्पष्ट है, किसी भी कंट्री पे डेमोक्रेसी जो है ना फोर्सफुली नहीं लाई जा सकती है। यूएस ने ये अफगानिस्तान में भी ट्राई किया और बहुत सारी कंट्रीज में ट्राई किया है, बहुत जगहों पे अलग अलग कंट्रीज ने अलग अलग जगहों पे ट्राई किया है, लेकिन हर कंट्री में डेमोक्रेसी फेल हो जाती है अनटिल एंड अनलेस वहाँ की जनता जो है ना प्रॉपर प्रोटेस्ट पे आ जाए। तो डेमोक्रेसी जो है ना वो स्टेब्लिश करना जो है अपने आप में एक बहुत बड़ी चीज़ है। आप इसका एग्जाम्पल ले लो पाकिस्तान। पाकिस्तान में कहने के लिए डेमोक्रेसी है, लेकिन जब तक जनता वहां पे इसकी जो भी चल रहा है ना वहां पे उसके अगेंस्ट में आवाज नहीं उठाएगी ना, कुछ नहीं हो सकता, ठीक है। रशिया विड्रॉल फ्रॉम खेरोसन, तो पहले तो इसकी लोकेशन देख लेते हैं कि कहाँ है ये खेरोसन। तो देखिए ये वाली जो जगह है ना, ये वन जिस पे लिखा हुआ है, this is the place जहां से रशिया ने विड्रॉ किया है। विड्रॉ करने के कारण क्या है, ऑफकोर्स ट्रूप्स का काफी नुकसान हो रहा है, पैसों का काफी नुकसान हो रहा है। दूसरा कि यूक्रेन के पास अच्छे खासे हथियार भी हैं, यूक्रेन टक्कर हल्की फुल्की दे दे रहा है। क्यों दे दे रहा है? क्योंकि आज की डेट में ना सोल्जर से आप नहीं युद्ध जीतोगे, कभी भगवान ना करे बट इंडिया का किसी से युद्ध हो जाए तो ये नहीं होने वाला कि हमारे पास ट्रूप की संख्या ज़्यादा है, सामने वाली कंट्री के पास ट्रूप्स की संख्या कम है, तो सामने वाली कंट्री हार जाएगी। आज की डेट में जीतता वो है जिसके पास इक्विपमेंट ज़्यादा होते हैं, टेक्नोलॉजी ज़्यादा होती है। यूक्रेन के पास तो पूरे वर्ल्ड की टेक्नोलॉजी जा रही है जो वेस्टर्न कंट्रीज दे रही है। तो ये समस्या है, तो ये एक मेजर कारण है जिसकी वजह से यहां से शिफ्ट करते हुए डिनपिरो रिवर के इधर जो है अब रशिया अपना जो है बेस क्रिएट करने वाला है। इसके अलावा देखिए एक और चीज यहाँ पे देखिए आप, मेन रशिया का टारगेट क्या है, जो लुहान्स्क एंड दोनेत्स्क रीजन है ना, ये रशिया को नहीं छोड़ना है। ये रशिया ने बिल्कुल मान रखा है कि भाई ये हम नहीं देंगे किसी भी कीमत पे, तो वो वाली चीज है, ठीक है। और इसमें कुछ ऐसा है नहीं। अब आज का जो मेन आर्टिकल है, जो आपकी एग्जाम के पर्सपेक्टिव से अच्छा खासा आर्टिकल है, जिसको आप नोट्स में डालेंगे, वो है कोलेजियम सिस्टम ऑफ इंडिया। ये न्यूज में क्यों था? क्योंकि रिसेंटली जो है हमारे union minister of law and justice जो हैं, इन्होंने क्रिटिसाइज किया है कोलेजियम सिस्टम को। सुप्रीम कोर्ट का जो कोलेजियम सिस्टम है उसे क्रिटिसाइज किया है और कहा है कि ये ओपेक है। सिर्फ इन्होंने नहीं किया, बहुत बार आप कोलेजियम सिस्टम का क्रिटिसिज्म सुनते हैं। तो क्या है ये कोलेजियम सिस्टम, कैसे आया, कैसे वर्क करता है, पहले भी किया हुआ है हमने, पर एक बार और कर लेते हैं, अच्छे से क्लियर कर लेते हैं, ठीक है। नहीं याद हो तो समझ लेना। देखो नेशनल जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन जो है एनजेएसी, ये बनी थी, एक प्रपोज बॉडी बनी थी जिसका मेन पर्पस था कि सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट में जजेस लाने के लिए। लेकिन हमारी सुप्रीम कोर्ट ने इस पर्टिकुलर को लॉ को स्ट्रक डाउन कर दिया। क्या कर दिया? स्ट्रक डाउन। बोला कि ये जो है जुडिशरी की इंडिपेंडेंस के लिए नुकसान है, जुडिशरी के लिए इंडिपेंडेंस के लिए खतरा है। इस प्रॉपर इसका जो सिस्टम था वो लाया गया था amending the constitution of India through the 99th constitutional amendment act 2014। ये जरूर ध्यान रखिएगा, ठीक है।
कब लाया गया था? It was established by amending the Constitution of India through 99th Constitutional Amendment Act 2014। ये वाली जो लाइन है ना guys, this is most important, ध्यान रखना। अगर क्वेश्चन बनेगा तो यहाँ पे ईयर्स पे भी बन सकता है या कौन सा कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट लाके आया था तो उस पर भी बन सकता है, वो ध्यान रखिएगा। अबाउट the collegium system, तो कोलेजियम सिस्टम जो है ये Supreme Court and High Court के जजेस को अपॉइंट करती है, ट्रांसफर करती है। सुप्रीम कोर्ट के अंदर ये 5 मेंबर की बॉडी होती है जिसमें चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया होते हैं, उसके अलावा 4 अदर जजेस होते हैं। हाई कोर्ट की कोलेजियम जो है वो वहां के चीफ जस्टिस के द्वारा और 2 अदर सीनियर मोस्ट जजेस के द्वारा लीड करी जाती है। जजेस of the higher judiciary are appointed only through the collegium system and the government has a role only after the names have been decided by the collegium. तो ये चीज आप जरूर ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब देखो यहां पे मैं आऊं ना, उससे पहले आपको मैं बेसिक एक चीज क्लियर करता हूं, ठीक है। क्या गवर्नमेंट कोलेजियम के द्वारा कोई नाम रिकमेंड किया हुआ है उसे कैंसिल कर सकती है? तो यहाँ पे ध्यान से देखना, कोलेजियम ने कोई नाम जो है वो गवर्नमेंट के पास भेजे, गवर्नमेंट जो है ना इस नाम को वापस कोलेजियम के पास भेज सकती है रिकंसीडर करने के लिए, बट गवर्नमेंट उनको मना नहीं कर सकती कि भाई हमें नाम पसंद नहीं है। बट अगर जब रिकंसीडर के बाद भी कोलेजियम ने गवर्नमेंट के पास वापस नाम वो भेज दिया, then government do not have any option, उनको उस बंदे को अपॉइंट करना होगा, ठीक है। गवर्नमेंट का रोल देखो एक और होता है कि जब किसी बंदे को एज ए लॉयर की तरह आप देखते हो कि लॉयर के बाद उनको जज बना दिया जाता है डायरेक्ट, तो उसमें जो आईबी की जांच होती है उसके आसपास की पूरा बैकग्राउंड का, तो उसमें गवर्नमेंट का इंटरफेयर होता है। तो मेन आप यहाँ पे देख सकते हो कि प्रोसीजरल चीजों में गवर्नमेंट का राइट है इसमें, लेकिन कोई एज सच गवर्नमेंट के पास पावर नहीं है कि वो जो है इसके अंदर जाके कुछ नाम बदल सकें या किसी का नाम प्रपोज कर सकें। तो ये एक चीज है जो आप समझिएगा, ठीक है। इसके बाद है the evolution of collegium system. तो कैसे हुआ, तो 3 जजेस केसेस इसमें बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। पहला है P Gupta and others versus Union of India 1981 का ये केस था। इसमें ये बोला गया था कि CJI had no primacy over the opinion of the Chief Justice of the High Court, thus both have equal importance in the consultation process. फिर आया Advocate on Record Association versus Union of India 1993। इसमें बोला गया the court overruled the above case and held that in the matters of appointment and transfer of जजेस the view of CJI has the greatest significance. फिर देखिए इन री प्रेसिडेंशियल रेफरेंस केस 1998 में बोल दिया गया कि भैया जजेस it not binding on the government और recommendation made by the CJI without following the consultation process for appointment of Supreme Court and High Court judges is not binding on the government. मतलब अब आप मुझे बताइए कि तीनों केसेस से आपको कॉन्सेप्ट क्या समझ में आया।
चलिए आपके साथ मैं भी पढ़ता हूं। सबसे पहले देखिए P Gupta and others versus Union of India 1981 का केस था। इसमें क्या बोला गया? इसमें यह बोला गया कि सीजेआई के पास कोई प्राइमेसी नहीं है on the opinion of the chief justice of high court, ठीक है। दूसरा यहां पे बोला गया advocate on record association versus Union of India 1993 का केस, कोर्ट ने ओवर रूल कर दिया ऊपर वाला जो केस था, और इसमें यह बोला गया कि सीजेआई का ग्रेटेस्ट सिग्निफिकेंस है। और 1998 के केस में यहां पे क्या बोला गया कि the recommendation made by the CJI, ठीक है, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के द्वारा कोई रिकमेंडेशन दिया जा रहा है without following the consultation process for appointment of Supreme Court and High Court जजेस is not binding on the government. मतलब सीजेआई जो है वो अकेले किसी का नाम नहीं कॉइन कर सकता है, जो कंसल्टेशन प्रोसेस है उसको अगर सीजेआई प्रॉपर फॉलो करेगा देन एंड ओनली वो नाम जो है ना वो सही है, अदरवाइज गवर्नमेंट को वो नाम बाइंडिंग नहीं करता है। मतलब कल को सीजेआई कोलेजियम सिस्टम के जो ये सिस्टम है जिसमें सीनियर मोस्ट जजेस के साथ कंसल्ट करना है फिर डिसाइड करना है, उसके बिना कुछ नाम प्रपोज कर दे तो गवर्नमेंट के ऊपर फिर वो नाम बाइंडिंग नहीं है। क्रिटिसिज्म क्यों होता है? क्लोज डोर अफेयर है, ओपेक है, नॉट अकाउंटेबल है। बिल्कुल समझ में आ रही हैं ये बातें। तो ये था गाइस हमारा आज का सेशन एंड आई होप आपको सेशन अच्छा लगा हो। दूसरी चीज देखो, आप लोगों के अब जो है ना एग्जाम पास में आ रहे हैं, तो भाई बिल्कुल अच्छे से पढ़ो, मेहनत करो और जितना ज़्यादा अब आपके पास पोटेंशियल है अपना उसको छूने की कोशिश करो, उसको पूरा का पूरा यूज़ करो। There is a very good कहावत कि uh, uh, खुद से जीतने की जिद है मेरी, मुझे खुद को हराना है, मैं भीड़ नहीं हूँ इस दुनिया की, मेरे अंदर एक जमाना है। तो लगे रहो, मेहनत करो, आज नहीं तो कल सफलता मिलेगी, CLAT में मिलेगी, नहीं मिलती है तो उसके आगे भी लाइफ है, कुछ अच्छा कर लोगे, लेकिन इन दी एंड जो मेहनत है ना वो नहीं रुकनी चाहिए, ठीक है। तो this is it guys, thank you so much. हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ाई करते रहिए, CLAT पॉइंट को सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए। मिलते हैं कल। जय हिंद, जय भारत।